हाई गाईज, जबदस में आपका स्वागत है, अभी हाल ही में, सोशल मीडिया पर प्रियांका चोपड़ा ने अपने माँ बनने की गुड नियूस दी, जिससे उनके फैंस और बी टाउन में खुशी की लहर दोड़ गई, प्रियांका चोपड़ा ने अफिशली अनौन्स कि कि उन्होंने सरोगेसी के त्रू माँ बनने का राश्ता चुना, और फिलहाल वो अपनी फैमली को टाइम देना चाहती है, लेकिन इसके बाद से ही हर किसी के मन में ये सवाल उठते हुए नजर आए कि आखिर ये कौन है, जिसने प्रियांका और निक जोनस के बेबी को जन और आखिर क्यूं इसका पल ने सरोगेसी का रास्ता चुना, ऐसे ही सवालों के जवाब लेकर हाजर हैं हम आज के इस वीडियो में, आगे बढ़ने से पहले चानल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, तो चलिए, बाकी कोई और हल चल के बिना, लेट्स गेट उस दिनों पहले ही बॉलिवुड की PC यानी प्रियांका चोपडा, अपने इंस्टेग्राम हैंडल पर ये न्यूज शेर करती हुई नजर आईं कि वो सरोगेसी कितरू मा बन चुकी हैं, ये बताने की जरूरत नहीं है कि पोस्ट मिंटों में ही वाइरल हो गया, और उनके प्रियांका चोपडा अपने पोस्ट में ये रिवील करती हुई नजर नहीं आई थी, कि उन्हें बेटी हुई है या फिर बेटा, खेर, आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि प्रियांका और निक के घर एक बेवी गर्ल आई हैं, जहां तक रिपोर्ट की मानी जाए, तो ये एक प्रिमेचॉर डिलिवरी है, जहां उनकी बेटी का जन्म समय से पहले हुआ है, जी हाँ दोस्तों, जहां पूरे विश्वर से इस पावा कपल को विशिस मिल रही हैं, वहीं ये बात सामने आई है कि इनकी बेटी 12 वीक्स पह का जन्म पहले ही हो गया, रिपोर्ट की मानी जाए, तो प्रियांका और निक की बेटी अभी भी साउथ कालिपॉर्णिया के हॉस्पिटल में ही है, और उसे तब तक घर लेकर नहीं जाया जाएगा, जब तक वो पूरी तरह से हेल्दी ना हो जाए, बात करें अगर सरोगे का जन्म दे चुकी हैं, जैसा कि आप और हम सब जानते हैं कि प्रियांका हमेशा से ही मा बनने को लेकर काफी वोकल रही है, उनका हमेशा से यही कहना था कि उन्हें बच्चे बेहत पसंद है, और जब भी भगवान की मर्जी होगी, तब वो मा बनना जरूर पसंद करेंगी 1 डिसेंबर 2018 को प्रियांका और नेक शादी के बंधन में बंद गए थे, और फिर कुछ समय बाद से ही इस कपल की तरफ से गुट न्यूस सुनने के लिए उनके फैन्स काफी बेताब थे, आपको बता दे कि रिपोर्ट का कहना है कि प्रियांका और नेक काफी समय से पेरिं कि उन्हें खुद को पेरंस बनने का टाग दे देना चाहिए, जिसके बाद साउथ कैलिफॉर्णिया की ही एक टॉप एजिंसी से दोनों ने कॉन्टाक्ट किया, जहां कई आप्शन्स पर सोच विचार करने के बाद दोनों इस नतीजे पर पहुँचे कि उन्हें सरोगे से कि तरू बेबी चाहिए, इसके बाद इसी एजेंसी कि तरू उनकी मुलाकात सरोगेट मदर से करवाई गई, जो प्रोफेशनली काफी फिट थी, वहीं दूसरी तरफ उन लेडी से मिलते ही प्रियांका और निक ने उन्हें अपने बच्चे की सरोगेट मदर के रूप में चुन लिया, जहां तक बात है सरोगेसी को चुनने की, तो सोर्सिस का कहना है कि प्रियांका थर्टी नाइन इयर्स की एज में भी पूरी तरह से फिट हैं, और वो एक बच्चे को जन्म दे सकती थी, लेकिन उनका बिजी शेडूल उन्हें और निक को एक साथ टाइम स्पे करने में एक काफी बड़ी रुकावट थी, प्रियांका पहले ही कई प्रोजेक्ट्स के साथ अग्रिमेंट कर चुकी थी, जिसके वज़ा से वो काम से ओफ नहीं ले सकती थी, इसके अलावा थर्टी नाइन इयर्स की एज में मा बनना आगे जाकर उनके और बच्चे की हेल हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताईएगा, मिलते हैं आपसे नेक्स वीडियो में, थांक्स वर वाचिंग